So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है growing up as a learner. इस सब्जेक्ट की यह टेंथ क्लास है। आज का हमारा टॉपिक है सामाजिक विकास। अब बच्चों में सामाजिक विकास कैसे होता है, बच्चों में सामाजिक विकास कैसे होता है, शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में या किशोरावस्था में बच्चों में सामाजिक विकास कैसे होता है, वह सब हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। देखो, विकास की तो काफ़ी सारी अवस्थाएं होती हैं और भी काफ़ी सारी होती हैं, मैंने आपको पढ़ाया था। यहाँ पर पहली अवस्था जो होती है वो होती है हमारी जो गर्भावस्था होती है। लेकिन अगर हम विकास की अवस्थाओं की बात करें तो बालक का विकास इन तीन अवस्थाओं में होता है। सामाजिक विकास जो होता है, शैशवावस्था में जब बालक पैदा हो जाता है उसके बाद मम्मी पापा को पहचानने लगता है तो उसका बालक का सामाजिक विकास होता है। बाल्यावस्था में बालक विद्यालय जाने लगता है, वहां पर उसका सामाजिक विकास होता है। किशोरावस्था में बालक स्वतंत्र होता है, अपने आप कई क्रियाएं करता है, समाज में जाता है, अपनी खुद क्रियाएं करता है, तो उसका सामाजिक विकास होता है। तो हम तीन अवस्थाओं की बात करते हैं जनरली। इसके बाद हमारे युवावस्था आते हैं। युवा पढ़ाई नहीं करते तो हम पढ़ाई वाली बात करते हैं सिर्फ, तब तीन ही अवस्थाएं हम लेते हैं जो सामाजिक विकास होता है उसमें। सबसे पहले शैशवावस्था की बात करते हैं। शैशवावस्था में बच्चों का सामाजिक विकास। देखो, शैशवावस्था कब से कब तक चलती है? जब बालक पैदा होता है जब तक छः वर्ष का होता है, तो छः वर्ष तक शैशवावस्था जनरली मानी जाती है। इस अवस्था में बालक चलने फिरने लगता है, घर से बाहर निकलता है, आस पड़ोस को जानने लगता है, मम्मी पापा को पहचानने लगता है, बोलने लगता है। अगर इस क्वेश्चन की बात करें ना हम कि बालकों का सामाजिक विकास कैसे होता है, तो ये शॉर्ट में आता है। या तो शॉर्ट में ही पूछ लेते हैं पूरा आपसे कि सामाजिक विकास बताइए बालकों का अलग अलग अवस्था में कैसे होता है, या फिर शॉर्ट में पूछ लेंगे कि किशोरावस्था या बाल्यावस्था में बालक का सामाजिक विकास कैसे होता है वो बता दीजिए। सबसे पहले शैशवावस्था की बात कर लेते हैं। बालक का सामाजिक विकास शैशवावस्था से ही शुरू हो जाता है। प्रारंभ में बालक का व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है, मतलब बालक सिर्फ खाने पीने और रोने से सोने से संबंधित होता है, वह स्वकेंद्रित होता है। लेकिन दो वर्ष की आयु आते आते बालक अपने माता पिता को पहचानने लगता है। उसके बाद वह अन्य परिवार के सदस्यों के साथ भी घुलने मिलने लगता है, उन्हें पहचानने लगता है। यही बालक का समाजीकरण होता है। इससे वह बालक परिवार के अन्य सदस्यों का अनुकरण करता है और बहुत से सामाजिक गुणों को सीखता है। उसके बाद बालक अपने पड़ोस में जाता है, उन बालकों के साथ घुलता मिलता है, वह अनेक बालकों के मनोभाव को भी समझने लगता है, उसके अंदर अनेक मनोभाव विकसित होने लगते हैं। बालक में सहयोग, मित्रता आदि भावना का विकास होने लगता है तथा वह अपने और पराये में फर्क करना सीख जाता है। तो इस प्रकार की बातें आप शैशवावस्था में लिख सकते हैं। कोई आप लिखना चाहे सामाजिक विकास से संबंधित या समाजीकरण से संबंधित बातें, नैतिक, चारित्रिक, सामाजिक मान्यताओं को मानना, ऐसी जनरल बातें आप लिख सकते हैं। balyavastha me samajik vikas ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, यही पेपर में जनरली आता है कि balyavastha me samajik vikas किस प्रकार होता है, वो आप बता दीजिए। बाल्यावस्था कब से कब तक रहती है? जब बालक छह वर्ष का होता है और बारह वर्ष तक का रहता है, तो छह से बारह वर्ष का जो बालक होता है वो बाल्यावस्था में होता है। इस अवस्था में बालक फर्स्ट क्लास में जाता है और प्राइमरी कक्षा पांचवी या छठी पास कर लेता है, जो प्राइमरी एजुकेशन है वो पास कर लेता है बालक बाल्यावस्था में।
इस अवस्था में बालक पहली बार स्वतंत्र रूप से घर से बाहर निकलता है, वह विद्यालय जाता है, बाहर समाज से जुड़ता है। इस अवस्था में बालक के समाजीकरण पर दूसरे बालकों तथा उसके शिक्षकों का भी प्रभाव पड़ता है, क्योंकि इस अवस्था में बालक बहुत से बालकों के संपर्क में आता है, जिस कारणवश इस अवस्था में सामाजिक विकास की बहुत तेज गति होती है। बालक विद्यालय में बहुत से बच्चों के साथ रहता है, क्योंकि विद्यालय में बहुत से बच्चे आते हैं। दूसरे बच्चे बालक के समाजीकरण में अहम भूमिका निभाते हैं। बालक समूह बनाते हैं, दोस्ती करते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ खेलते हैं, जिससे उनके सामाजिक विकास को काफ़ी बढ़ावा मिलता है। इसी के साथ शिक्षकों का व्यवहार भी बालक के सामाजिक विकास को प्रभावित करता है। जिस प्रकार का व्यवहार शिक्षक बालकों के साथ करते हैं, बालक में भी उन्हीं गुणों का विकास होगा। अगर शिक्षक भेदभाव करते हैं तब बालक भी भेदभाव करना सीख जाता है। इस अवस्था में बालक में नैतिकता, सामाजिकता, भाषा, पहनावा, ईमानदारी आदि बहुत से गुणों का विकास होता है। इस प्रकार सामाजिकरण या फिर सामाजिक विकास बालकों का बाल्यावस्था में काफी अच्छा होता है। तो बाल्यावस्था के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। आप एक से डेढ़ पेज भर सकते हैं पेपर में। ये जो बातें लिखी हुई हैं जनरल एक आप एक बार पढ़ लीजिए, इन्हें रटने वाली बात तो नहीं है, आप एक बार पढ़ लीजिए तो बना बनाकर आप लिख देंगे। बाकी समाजीकरण, समाजीकरण होता है ना, हमने उसमें पढ़ा था अपने फिलोसफी की जो क्लासेज होती है, समाजीकरण क्या होता है। तो बालकों का समाजीकरण कैसे होता है, नैतिक चारित्रिक बातें बालक कैसे सीखते हैं, क्या क्या चीज़ें प्रभावित करती हैं, तो हल्की हल्की बातें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। बालकों का समाजीकरण कैसे होता है इस बाल्यावस्था में, आपका शॉर्ट क्वेश्चन बन जाएगा, एक से डेढ़ पेज आपके आसानी से भर जाते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं किशोरावस्था में सामाजिक विकास। किशोरावस्था जब बालक 12 से लेकर 18 तक किशोरावस्था में होते हैं, तब किशोरावस्था में किस प्रकार का सामाजिक विकास होता है। इस अवस्था में बालक अमूर्त तथ्यों पर भी चिंतन करने लगते हैं। ये पिछली दो वीडियो में पढ़ते आ रहे हैं हम। किशोरावस्था में बालक अमूर्त तथ्यों पर चिंतन करते हैं, ऐसी चीजों के बारे में सोचने लगते हैं जो उन्हें दिखाई नहीं देते। किशोरावस्था में बालक अमूर्त तथ्यों पर चिंतन करने लगते हैं, जिससे वह समाज में व्याप्त विभिन्न संस्थाओं के बारे में सोचने लगते हैं कि ये संस्थाएं क्या होती हैं, क्या काम करती हैं, क्या इन्हें होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इनके होने से क्या लाभ है, इनके न होने से क्या लाभ हो सकता है, क्या ये कोई नुकसान कर रही हैं। इससे में विभिन्न सामाजिक समुदाय या सामाजिक समूह का सक्रिय सदस्य बनने की ओर कोशिश करते हैं। किशोरावस्था क्या करते हैं, जो समाज के समुदाय हैं, किशोरावस्था के बालक जो विभिन्न समुदाय या विभिन्न वर्ग हमारे समाज में है, उसका सदस्य बनने की कोशिश करते हैं। बच्चे समाज के धार्मिक, राजनीतिक आदि क्षेत्रों में रुचि लेते हैं, सामाजिक नियमों, परंपराओं आदि के बारे में तर्क वितर्क करते हैं, उसके गुण दोषों का चिंतन करते हैं, जिससे सामाजिक परिपक्वता की ओर आगे बढ़ते हैं। तो इस प्रकार की जनरल सी बातें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तब ये हमारा आज का क्वेश्चन था, बच्चों का सामाजिक विकास होता है वो किस प्रकार का होता है। ज़्यादा से ज़्यादा आप बाल्यावस्था का सामाजिक विकास पढ़ने की कोशिश करना, किशोरावस्था और जो शैशवावस्था का होता है उसे हल्का से एक बार पढ़ लेना, क्योंकि ये कम आता है। बाल्यावस्था का सामाजिक विकास शॉर्ट क्वेश्चन में ज़्यादा पूछा जाता है, चार पांच बार पूछा गया है अब तक। आई होप बच्चों का सामाजिक विकास किस प्रकार होता है अब आप समझ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं।
B.Ed की सभी सब्जेक्ट की क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.